Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है addition and subtraction of two operands या addition and subtraction of two numbers with sign magnitude. Friends, अभी हमने वर्ड यूज किया है साइन मैग्नीट्यूड। अब आपका क्वेश्चन हो सकता है कि साइन और अनसाइन मैग्नीट्यूड क्या होता है। साइन मैग्नीट्यूड और अनसाइन मैग्नीट्यूड। अगर हम यहाँ पर लिखते हैं फाइव प्लस फाइव लिखते हैं या फिर माइनस फाइव लिखते हैं, तो ये इसकी साइन है, इस नंबर का ये साइन है, प्लस और माइनस। अनसाइन यहाँ पर आप सिर्फ फाइव लिख दिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो साइन और अनसाइन में आपको डिफरेंस पता चल गया कि साइन किसे कहते हैं, साइन मैग्नीट्यूड किसे कहते हैं और अनसाइन मैग्नीट्यूड किसे कहते हैं। जो हमारा नंबर है वो साइन के साथ रिप्रेजेंट होगा, इट मीन्स वो साइन मैग्नीट्यूड में है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अब तक हम लोग बचपन से addition, subtraction, multiplication and division operation perform करते आए हैं, बट हम यहाँ ये देखेंगे कि हमारा जो सीपीयू है, ठीक है फ्रेंड्स, वो किस तरीके से ये अरिथमेटिक ऑपरेशंस परफॉर्म करता है। जैसे आज का हमारा जो टॉपिक है वो है Addition and Subtraction, ठीक है। तो Addition और Subtraction के लिए हमारे पास एक Table है जिसमें से हम देखते हैं कि किसी भी दो नंबर को या किसी भी टू ऑपरेंड्स को अगर हमें ऐड करना है या Addition या Subtraction ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो वो किस तरीके से होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पे एक Table बनाई हुई है ऑपरेशन Addition Subtraction की, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जब हमारा दो ऑपरेंड सेम साइन के साथ है, अगर Addition हमें दो ऑपरेंड का करना है और वो सेम साइन के साथ है, लाइक अगर हमें फाइव प्लस सिक्स करना है और ये फाइव भी हमारा पॉजिटिव नंबर है, सिक्स भी हमारा पॉजिटिव नंबर है, तो हमारा रिजल्ट भी पॉजिटिव में आएगा, छः पाँच ग्यारह, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पर Addition के चार केसेस हैं कि कब कब हमारा Addition परफॉर्म होगा और कब Subtraction परफॉर्म होगा। तो Addition ऑपरेशन के यहाँ पर चार केसेस हैं और Subtraction के भी चार केसेस हैं। सो, हमारा Addition कब परफॉर्म होगा, जब हमारा दोनों ऑपरेंड सेम साइन कैरी करेंगे, यानी जब हमारे फर्स्ट ऑपरेंड और second operand, it means both operand जो है सेम साइन को कैरी करेंगे तब Addition परफॉर्म होगा। सेम साइन वो पॉजिटिव भी हो सकता है और नेगेटिव भी हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसे plus A plus B same sign है, इट मीन्स हमारा Addition परफॉर्म होगा, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी, और साइन किसका होगा, बाहर पॉजिटिव में का, क्योंकि दोनों ही हमारे ऑपरेंड पॉजिटिव है, ठीक है।
वैसे ही सेम हमने क्या कहा, सेम साइन माइनस ए और माइनस बी, ये दो, इन दोनों को जब हमें ऐड करना होगा तो ये भी Addition परफॉर्म करेंगे, क्योंकि ये दोनों ही ऑपरेंड सेम साइन कैरी कर रहे हैं। तो ए प्लस बी, बट हमारा जो बाहर का साइन होगा वो माइनस होगा, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि दोनों ही ऑपरेंड माइनस साइन कैरी कर रहे हैं, नेगेटिव। ओके फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं कि जब Addition में दोनों ऑपरेंड डिफरेंट साइन कैरी करते हैं, इट मीन्स कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हमारा ए जो है वो प्लस साइन यानी पॉजिटिव है और बी जो है वो नेगेटिव है, यानी ए जो है वो प्लस साइन कैरी कर रहा है और बी माइनस साइन कैरी कर रहा है। तो इस केस में क्या होगा, Subtraction परफॉर्म होगा, ठीक है फ्रेंड्स। होगा तो एक्चुअल में Addition ही, बट वो Subtraction परफॉर्म करेगा। Subtraction के लिए हमारे पास तीन केसेस हैं, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। फर्स्ट केस है A greater than B, second case है A less than B, third case है A equals to B. It means जब हमारे पास दो ऑपरेंड डिफरेंट डिफरेंट साइन के होंगे और हमें Addition परफॉर्म करना होगा, तो हम क्या करेंगे कि या तो हमारा ए बड़ा होगा बी से, या फिर ए छोटा होगा बी से, या फिर दोनों ही नंबर इक्वल होंगे, ठीक है। तो तीन केस हमारे पास बनते हैं और हम उसको सब्ट्रैक्ट करेंगे। इसके लिए क्या करेंगे, ए और यहाँ प्लस माइनस, जैसे कि अगर आपके पास प्लस सिक्स है और इसको और यहाँ प्लस करना है माइनस फाइव के साथ, तो आप क्या करेंगे फ्रेंड्स, जब हमारा ए बड़ा है उस केस में ये प्लस है ये माइनस है, तो प्लस और माइनस जो है माइनस हो जाता है, ठीक है। तो आपका क्या होगा, six minus five equals to one, यानी ए बड़ा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस केस में क्या होगा कि ए माइनस बी करेंगे बट positive sign के साथ, नंबर हमारा जो रिजल्ट आएगा वो पॉजिटिव आ रहा है प्लस वन, तो A minus B positive sign के साथ आएगा, ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि यहाँ प्लस और माइनस माइनस हो जाता है। और जो हम ये बाहर का साइन जो रखे हैं वो फर्स्ट ऑपरेंड का साइन रखे हैं जो ग्रेटर ऑपरेंड है, यानी यहाँ पर ए ग्रेटर है बी से, तो इसलिए हम इसका साइन यहाँ पे लिखे हैं। सेम थिंग अगर हमें यही करना है, प्लस ए माइनस बी को ऐड करना है, तो क्या करेंगे, बी माइनस ए, क्योंकि यहाँ पे बी ग्रेटर है तो बी में से ए को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे और बाहर जो साइन होगा वो माइनस का होगा, क्योंकि हमारा यहाँ पर बी ग्रेटर है, ए से बड़ा बी है, इसलिए हम बी का जो साइन है वो माइनस है, ये यहाँ कैरी करेंगे। थर्ड केस में ए इक्वल्स टू बी, यहाँ पर हम क्या करेंगे, ए माइनस बी, ठीक है फ्रेंड्स, जब दोनों ही ऑपरेंड की वैल्यू सेम होगी, like five minus five equals to zero, तो जीरो जो हमारा positive sign आएगा, ठीक है, तो इसलिए हम ए माइनस बी पॉजिटिव कर देंगे। ओके फ्रेंड्स, सेम थिंग जब हमारा फर्स्ट ऑपरेंड नेगेटिव है और सेकेंड ऑपरेंड पॉजिटिव हो, डिफरेंट साइन है, तब भी Subtraction परफॉर्म होगा। तो क्या करेंगे, ए माइनस बी, ठीक है, ए माइनस बी और साइन किसका रखेंगे, जो ए ग्रेटर है, यहाँ पर माइनस साइन ए कैरी कर रहा है इसलिए माइनस, ठीक है फ्रेंड्स।
यहाँ पर हम क्या करेंगे, बी हमारा ग्रेटर है तो बी माइनस ए, बी में से ए को सब्ट्रैक्ट करेंगे और साइन पॉजिटिव का क्यों रखें, क्योंकि हमारा बी ग्रेटर है, बी हमारा प्लस साइन कैरी कर रहा है। ठीक है, सेम थिंग यहाँ पर। और हम आप अब आ जाते हैं फ्रेंड्स Subtraction. इसके भी लिए हमारे पास चार केसेस हैं। Subtraction में क्या होता है, जब हमारे पास दोनों ऑपरेंड सेम साइन कैरी करते हैं, यानी जब हमारे पास दोनों ऑपरेंड के साइन सेम होते हैं, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं पॉजिटिव ए है और प्लस बी है, ठीक है फ्रेंड्स, तो इस केस में क्या होता है, Subtraction में Subtraction परफॉर्म होता है। Don't be confused friend. Addition में क्या होता है, जब हमारे दोनों ऑपरेंड सेम साइन कैरी करते हैं तो Addition परफॉर्म होता है, जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, ठीक है, डिफरेंट साइन पर Subtraction परफॉर्म होता है। Subtraction में क्या होता है, जब हमारे दोनों ऑपरेंड सेम साइन कैरी करते हैं तो Subtraction परफॉर्म होता है, डिफरेंट साइन पर Addition परफॉर्म होता है। ओके फ्रेंड्स, सो हमारा प्लस ए और प्लस बी, ए से बी को माइनस करना है, it means A minus B, तो यहाँ पर Subtraction परफॉर्म होगा। अब Subtraction में या तो ए ग्रेटर देन बी होगा या बी ग्रेटर देन ए होगा या फिर दोनों इक्वल होंगे, तीन केस थे। तो इसको हम क्या लिखेंगे, ए माइनस बी, मतलब कि ए से बी को हम, ए में से बी को सब्ट्रैक्ट करेंगे, बट जो साइन है वो पॉजिटिव का होगा, क्योंकि ए ग्रेटर है इसलिए जो ग्रेटर एलिमेंट है आपका, ग्रेटर ऑपरेंड है, उसका साइन यहाँ पे रिप्रेजेंट करेंगे। Same case B minus A करेंगे, बी से हम ए को, क्योंकि यहाँ बी ग्रेटर है, बी से हम ए को सब्ट्रैक्ट करेंगे और बी यहाँ पर क्या हो जाएगा, नेगेटिव है, इसलिए हम यहाँ पर negative sign रख रहे हैं। क्यों? क्योंकि जब माइनस और प्लस को हम मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा माइनस आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे ही जब दोनों ही हमारे ऑपरेंड की वैल्यू सेम होगी ए और बी, तो हमारा रिजल्ट जीरो आएगा, यानी इक्वल होगा। ठीक है, तो हम इसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं। यहाँ पर अब आप देख पा रहे हैं माइनस ए और माइनस बी को हम सब्ट्रैक्ट करना है। जब हमारे पास माइनस सिक्स और माइनस फाइव हो, दोनों ही हमारे ऑपरेंड नेगेटिव और इनको हमें ऐड करना हो या सब्ट्रैक्ट करना हो, तो ठीक है फ्रेंड्स, तो माइनस माइनस पॉजिटिव होता है, दोनों ही ऑपरेंड हमारे नेगेटिव हैं, माइनस साइन कैरी कर रहे हैं और इनको माइनस करना है, तो इस केस में भी सेम साइन पर भी Subtraction में क्या होता है, Subtraction परफॉर्म होता है। सेम साइन है दोनों ऑपरेंड का, इसलिए क्या करेंगे, ए माइनस बी, क्योंकि ए ग्रेटर देन बी, यानी ए माइनस बी और साइन क्या होगा, जो हमारा ग्रेटर ऑपरेंड है ए, इसका साइन माइनस है, इसलिए हम माइनस कर देंगे, तो माइनस ए माइनस बी हो गया। ठीक है, ऐसे ही जब बी ग्रेटर होगा तो B minus A, sign positive क्यों कैरी करेंगे, क्योंकि माइनस माइनस प्लस हो जाता है, जब आप माइनस माइनस का मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, इसलिए प्लस हमारा बी जो है वो पॉजिटिव आ जाएगा।
ऐसे ही आप इक्वल्स टू में कर देंगे। अब हमारा जो लास्ट बचता है कि डिफरेंट साइन पर subtraction में जब हमारे दोनों ऑपरेंड डिफरेंट साइन कैरी करते हैं तो Addition परफॉर्म होता है, ठीक है। इसमें क्या है कि आपका ए positive sign कैरी कर रहा है और बी नेगेटिव, बी माइनस है, ठीक है। इनको क्या करना है कि दोनों एक्चुअल में Addition परफॉर्म कर रहे हैं तो A plus B sign plus का बाहर आएगा क्योंकि ये ऐड हो रहे हैं दोनों ही ए और बी, तो प्लस बाहर आ जाएगा क्योंकि ए प्लस और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो बी, और जो आपका बड़ा है वो बाहर कैरी कर रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। ऐसे ही माइनस ए प्लस बी, तो ये प्लस और माइनस, अगर हम इस केस की बात करें तो प्लस माइनस और प्लस इक्वल्स टू माइनस हो जाएगा, तो क्या होगा A plus B addition perform करें, इसलिए हम माइनस बाहर रखें क्योंकि अगर हम इसको खोलते हैं तो माइनस ए माइनस बी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये रहा आपका Table. अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो इसका जब हम फ्लो चार्ट पढ़ेंगे उसमें एक एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे और आपकी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। इस प्रकार से हमारे पास Addition और subtraction के चार चार केसेस हैं। इस तरह से हम Addition और subtraction परफॉर्म करते हैं, बाय सीपीयू द्वारा परफॉर्म होता है, ठीक है। अगर हम बात करें इसके Hardware implementation की तो वो इस प्रकार से है, ठीक है। Addition और subtraction का अगर हम Hardware implementation की बात करें तो वो इस टाइप से है। हम ए और बी दो ऑपरेंड ले रहे थे तो ए की वैल्यू हम ए रजिस्टर में स्टोर कर रहे हैं और बी की वैल्यू बी रजिस्टर में स्टोर कर रहे हैं। साइन मैग्नीट्यूड के साथ हम पढ़ रहे थे प्लस और मतलब माइनस, पॉजिटिव एंड नेगेटिव, तो हम उसके साइन को ए एस और बी एस में स्टोर करेंगे। जो ए की साइन होगा हमारा, अगर प्लस फाइव लिखा है, ठीक है फ्रेंड्स, तो प्लस जो हम यहाँ पर ए एस ए में स्टोर ए एस में स्टोर करेंगे और फाइव ए में, लाइक बी के साथ भी, ठीक है फ्रेंड्स। जो ए एस और बी एस है यहाँ पर हम उसके उस ऑपरेंड का साइन स्टोर करेंगे, ठीक। अब हमारे पास एक पैरेलल एडर है, मोड है। मोड में क्या होता है फ्रेंड्स, जीरो मोड को हम Addition कहेंगे। अगर हमारा मोड जीरो है तो Addition परफॉर्म होगा, मोड हमारा वन है तो subtraction परफॉर्म होगा। ओके फ्रेंड्स, तो अगर हमें subtraction परफॉर्म करना है तो जो बी रजिस्टर में यानी बी सेकेंड ऑपरेंड की वैल्यू होगी, यानी बी की जो वैल्यू होगी उसका कॉम्प्लीमेंट्स निकालेंगे, टू एस कॉम्प्लीमेंट सब्ट्रैक्ट करने के लिए, देन उसको पैरेलल एडर में हम स्टोर करेंगे और रिजल्ट कैलकुलेट करेंगे इसके साथ, ए के साथ ऐड करके। मोड जो हमारा दिया है अगर जीरो आता है, zero mode it means addition perform होना है, ठीक है, तो वो डायरेक्टली बिना विदाउट हमें कोई कॉम्प्लीमेंट निकालने की जरूरत नहीं। अगर हमारा मोड जीरो है तो सीधा हम उसको उस इनपुट को पैरेलल एडर के में स्टोर करेंगे और ए रजिस्टर के साथ जो भी वैल्यू होगी उसको हम ऐड कर देंगे। देन जो हमारा आउटपुट आता है वो ए रजिस्टर में हमारा आउटपुट भी ए रजिस्टर में ही फाइनली स्टोर होता है। ए रजिस्टर में हम उसका आउटपुट एस के फॉर्म में स्टोर कर देंगे, यानी सम, ठीक है, उसको हम यहाँ स्टोर कर देंगे। जो कैरी आती है वो हम ई फ्लिप फ्लैग में स्टोर करते हैं। अगर हमारी उसके बाद भी एक्स्ट्रा कैरी आती है तो हम उसको ए वी एफ में स्टोर करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर हमारे पास subtraction के केस में क्या करेंगे, हम बी का टू एस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे, देन उसको हम पैरेलल एडर में स्टोर करेंगे और हमारा जो आउटपुट होगा वो ए रजिस्टर में स्टोर करेंगे, जो कैरी आएगा उसे ई में करेंगे, अगर एक्स्ट्रा कैरी आती तो ए वी एफ में करेंगे। तो इस टाइप, इस प्रकार से आपका Addition और Subtraction की Table आपने देखी और उसका हार्डवेयर मल्टीप्लिकेशन देखा, इम्प्लीमेंटेशन देखा। Okay friends, thank you so much.